हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं यूरिनरी ट्रैक्ट का इन्फेक्शंस के बारे में। तो बेसिकली जो हमारा यूरिनरी ट्रैक्ट होता है, मतलब जहाँ पर यूरिन का फॉर्मेशन होता है, उसमें बहुत सारे ऑर्गन्स होते हैं। तो इन ऑर्गन्स में जब इन्फेक्शन हो जाता है तो उसको हम लोग बोलते हैं Urinary Tract Infection। तो इस वीडियो में बेसिकली हम लोग इसका सिम्टम्स, कॉज, टाइप्स और ट्रीटमेंट के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। जब भी हम लोग यूरिनरी ट्रैक्ट का बात करते हैं तो इसमें होते हैं दो किडनी, उसके बाद फिर होते हैं दो यूरेटर, उसके बाद फिर इसमें एक ब्लेडर होता है और एक यूरेथ्रा होता है। तो ये चारों ही जगह पर Urinary Tract Infection हो सकता है। Urinary Tract Infection एक टाइप का बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग पहले समझ लेते हैं कि यूरिन का फॉर्मेशन कैसे होता है। तो यहाँ पर जैसे कि आप देख रहे हैं कि ये फीमेल यूरिनरी ट्रैक्ट है और ये मेल यूरिनरी ट्रैक्ट है। तो दोनों में जो यूरिन का फॉर्मेशन का प्रोसेस है वो सेम है, बट जो फीमेल्स है वो Urinary Tract Infection के लिए ज़्यादा प्रोन होते हैं। ऐसा क्यों होता है, इसका भी डिस्कशन करेंगे। तो यहाँ पर हम लोग डिस्कस कर रहे थे यूरिन का फॉर्मेशन कैसे होता है। तो जो हमारा ब्लड होता है वो ब्लड इस पर्टिकुलर किडनी में जाता है, दोनों में से दोनों ही किडनी में जाता है। तो किडनी के अंदर में नेफ्रॉन्स प्रेजेंट रहते हैं जो ब्लड को फिल्टर आउट करते हैं। फिल्टर आउट करके ब्लड में जो भी वेस्ट मटेरियल होते हैं उसको यूरिन के फॉर्म में फिल्टर करके आगे यहाँ पर इस यूरेटर से ब्लैडर में भेज देते हैं। ब्लैडर में यूरिन जमा होने लगता है, उसके बाद फिर यूरेथ्रा के थ्रू वो निकल जाता है। अब हम लोग बात करते हैं जो फीमेल है वो ज़्यादा प्रोन क्यों होते हैं Urinary Tract Infection के लिए। तो ऐसा इसलिए है because उनका जो एनाटॉमिकल स्ट्रक्चर है उसकी वजह से। एनाटॉमिकल स्ट्रक्चर में क्या होता है, जो यहाँ पर यूरेथ्रा होता है मेल में और फीमेल में, तो जो फीमेल का यूरेथ्रा होता है वो छोटा होता है, शॉर्ट होता है और उसका जो डिस्टेंस होता है एनस से काफ़ी कम होता है। तो एनस से जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन है वो फैलने का चांसेस ज़्यादा हो जाता है, वो ज़्यादा प्रोन हो जाता है बैक्टीरियल इन्फेक्शन के लिए। अब यहाँ पर फर्दर हम लोग देखते हैं कि यूरिनरी ट्रैक्ट का जो इन्फेक्शन होता है इसके सिम्टम्स क्या-क्या होते हैं। तो इसमें पहला होता है strong persistent urge to urinate. तो आपको ऐसा लगता है कि अचानक से बहुत ज़्यादा यूरिन लगने लगा है, इस टाइप का लगेगा कि अचानक से आपको यूरिन करना ही है, आप रोक नहीं सकते, इस टाइप का फीलिंग आएगा। सेकंड होता है इसमें बर्निंग सेंसेशन when urinating. तो यूरिनेट करोगे तो बर्निंग सेंसेशन होगा, एक जलन टाइप का लगेगा, और कम पानी पीने से भी बर्निंग सेंसेशन होता है। बट यूरिनरी ट्रैक्ट जब इन्फेक्शन होगा तो ये बर्निंग सेंसेशन आप पानी पियोगे तब भी ठीक नहीं होगा, या फिर वो थोड़ा बहुत तो रहेगा ही। फिर होता है passing frequent small amount of urine. तो आपको लगातार बार बार यूरिन जाना पड़ेगा और थोड़ा थोड़ा करके निकलेगा, बहुत ज़्यादा यूरिन नहीं निकलेगा।
उसके बाद फिर इसका एक और सिम्टम होता है यूरिन that appears cloudy. तो जो आपका यूरिन है वो क्लाउडी अपीयर होता है, क्लियर अपीयर नहीं होता है, ठीक है। उसके बाद urine that appears red, bright pink और cola coloured, a sign of blood in the urine. तो Urinary Tract Infection होगा तो कई बार यूरिन में ब्लड आता है तो यूरिन का कलर चेंज हो जाता है, वो रेड हो सकता है, वो ब्राइट पिंक हो सकता है, उसका कलर कोला जैसा भी हो सकता है। नेक्स्ट होता है स्ट्रॉन्ग स्मेलिंग यूरिन। तो जो यूरिन का स्मेल है काफ़ी स्ट्रॉन्ग होगा, अजीब टाइप का स्मेल आएगा, नॉर्मल स्मेल से डिफरेंट। फिर पेल्विक पेन इन विमेन, तो जो विमेन होते हैं उसमें पेल्विक रीजन में पेन भी होने लगता है। यहाँ पर कई लोग को हो सकता है कि पेल्विक रीजन क्या होता है वो नहीं पता होगा। तो जो ब्लेडर होता है, मतलब हमारा जो नाभि है उसके नीचे वाला जो पोर्शन है उसको पेल्विक रीजन बोलते हैं, वहां पर पेन होने लगता है। नेक्स्ट इसके टाइप्स कौन कौन से होते हैं, तो Urinary Tract Infection के बेसिकली तीन टाइप होते हैं। एक तो किडनी, जिसको हम लोग बोलते हैं एक्यूट पाइलोनेफ्राइटिस, तो किडनी में इन्फेक्शन हो जाता है। तो बेसिकली इसके लक्षण क्या क्या हैं, बैक पेन और साइड फ्लैंक पेन, मतलब पीछे में या फिर इधर पर साइड में पेन होगा। हाई फीवर आ सकता है, शेकिंग एंड चिल्स आ सकता है। उसके बाद फिर आपको नोजिया या फिर वोमिटिंग की फीलिंग आ सकती है। उसके बाद फिर दूसरा होता है ब्लैडर का इन्फेक्शन, जिसको हम लोग बोलते हैं सिस्टाइटिस। तो इसमें क्या क्या होगा, पेल्विक प्रेशर होगा, पेल्विक रीजन में प्रेशर होगा ब्लैडर पे। उसके बाद फिर लोअर एब्डोमेन डिस्कम्फर्ट, मतलब जो हमारा नाभि है उसके नीचे में डिस्कम्फर्ट होगा। फ्रीक्वेंट पेनफुल यूरिनेशन, मतलब आपको बार बार यूरिन जाने का अर्ज होगा और आपको जब यूरिन जाओगे तो दर्द होगा, वहाँ पर बर्निंग सेंसेशन भी हो सकता है, जो आपका यूरिन है उसमें ब्लड भी आ सकता है। उसके बाद जो थर्ड टाइप है इसको हम लोग बोलते हैं यूरेथ्राइटिस, मीन्स यूरेथ्रा में इन्फेक्शन। इसमें क्या सिम्टम्स आते हैं, बर्निंग विथ यूरिनेशन, जब आप यूरिनेट करोगे तो बर्निंग सेंसेशन होगा और कुछ सर्टेन टाइप का डिस्चार्ज भी निकल सकता है। तो ये हो गया types of urinary tract infection. अब इसके कॉसेस हम लोग देख लेते हैं। तो इसमें जो ब्लैडर वाला है सिस्टाइटिस, उसके क्या क्या कारण हो सकते हैं, एस्चेरिचिया कोलाई, ई कोलाई जिसको बोलते हैं, जो बेसिकली गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट में पाया जाता है। तो जब ये ई कोलाई किसी भी तरीके से यूरिनरी ट्रैक्ट में पहुंच जाता है तो इन्फेक्ट कर देता है। उसके अलावा कुछ और अदर बैक्टीरियाज भी होते हैं जो Urinary Tract Infection कर सकते हैं। प्लस सेक्सुअल इंटरकोर्स में लीड टू सिस्टाइटिस, मतलब सेक्सुअल इंटरकोर्स करने से भी जो Urinary Tract Infection है ब्लैडर वाला वो हो सकता है, ये स्प्रेड हो सकता है क्योंकि एक टाइप का बैक्टीरियल इन्फेक्शन है। उसके बाद फिर यूरेथ्रा मीन्स यूरेथ्राइटिस, तो ये कैसे होता है, इसके लिए GI bacteria spread from anus to urethra. तो आपका जो एनस रीजन है वहां पर से जो जीआई ट्रैक्ट के बैक्टीरिया है जैसे ई कोलाई वगैरह है वो यूरेथ्रा तक पहुंच जाता है। बेसिकली ये कंडीशन विमेंस में होता है क्योंकि उनमें एनस और यूरेथ्रा का जो डिस्टेंस है बहुत कम होता है, तो आसानी से बैक्टीरिया स्प्रेड हो जाते हैं।
फिर sexually transmitted infection such as, मतलब कोई सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इन्फेक्शन है तो उस कंडीशन में भी Urinary Tract Infection हो सकता है। ये क्या क्या हो सकते हैं, हर्प्स होगा या फिर गोनोरिया से भी हो सकता है, उसके बाद फिर क्लेमाइडिया से भी हो सकता है, उसके बाद फिर माइकोप्लाज्मा से भी हो सकता है। तो ये सारे कंडीशन है, कॉसेस है जिससे Urinary Tract Infection होता है। इसके बाद हम लोग देख लेते हैं risk factors of urinary tract infections. तो फीमेल एनाटॉमी एक इसका रीजन है जहां पर रिस्क बढ़ जाता है और इसका डिस्कशन ऑलरेडी मैंने कर दिया है। उसके बाद होता है सेक्सुअल एक्टिविटी। तो सेक्सुअल एक्टिविटी से Urinary Tract Infection के चांसेस जो है इंक्रीज हो जाते हैं और कई बार जो पार्टनर बदलने से, मल्टीपल पार्टनर होने से भी इसका जो चांसेस है और ज़्यादा बढ़ जाता है। नेक्स्ट होता है certain type of birth control. Means females में कुछ बर्थ कंट्रोल मेथड यूज किए जाते हैं जैसे डायफ्राम वगैरह, तो उस कंडीशन में Urinary Tract Infection का चांसेस रहता है। नेक्स्ट होता है मेनोपॉज। जब फीमेल्स में मेनोपॉज होता है तो वहां पर भी जो यूरिनरी ट्रैक्ट का इन्फेक्शन का चांसेस है वो इंक्रीज हो जाता है। फिर blockage in the urinary tract, means किसी भी तरीके का ब्लॉकेज हो गया यूरिनरी ट्रैक्ट में तब भी चांसेस रहते हैं UTI के। जैसे कि किडनी स्टोन हो गया तो यूरिन ठीक से नहीं निकलेगा, पास नहीं होगा, तो वहां पर फिर यूरिनरी ट्रैक्ट में जा करके वो ब्लॉकेज करेगा और वहां पर UTI होगा। फिर अ सप्रेस्ड इम्यून सिस्टम, कोई ऐसा पर्सन जिसका इम्यून सिस्टम सप्रेस्ड है किसी मेडिसिन की वजह से या फिर ऐसे ही, तो उसका इम्यून सिस्टम प्रॉपरली काम नहीं करेगा तो बैक्टीरिया का इन्फेक्शन होगा तो UTI हो जाएगा। क्योंकि बैक्टीरिया के अगेंस्ट पे तो हमारा बॉडी का जो इम्यून सिस्टम काम ही नहीं कर रहा है ना, तो उस बैक्टीरिया को मार नहीं पाएगा। उसके बाद होता है कैथेटर यूज। तो कई बार कैथेटर का यूज करना पड़ता है जिनका यूरिन प्रॉपरली पास नहीं होता है, तो वहां पर कैथेटर का यूज किया जाता है और उससे भी UTI होने के चांसेस रहते हैं। फिर होता है अ रिसेंट यूरिनरी प्रोसीजर, मतलब किसी का यूरिनरी ट्रैक्ट से रिलेटेड किसी ऑर्गन का सर्जरी वगैरह हुआ है तो वहां पर भी चांसेस होते हैं। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं treatment of urinary tract infections. तो ये एक टाइप का बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है, तो बैक्टीरिया के अगेंस्ट में क्या काम करेगा, एंटीबायोटिक्स। तो कुछ एंटीबायोटिक्स दिए जाते हैं जिससे यूरिनरी ट्रैक्ट ठीक हो जाता है, मतलब ऐसा ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम नहीं है, ठीक हो जाता है। तो इसमें जो एंटीबायोटिक्स यूज किया जाता है सल्फोनामाइड्स, जिसमें सल्फा ड्रग होता है, या फिर एमोक्सिसिलिन एक टाइप का एंटीबायोटिक है, ये दिया जाता है। सिफेलोस्पोरिन दिया जाता है, ठीक है, सिफेलोस्पोरिन में आपका आता है सिफिक्सिम वगैरह, तो इससे भी ठीक हो जाता है। उसके बाद फिर ट्राइमिथॉर्फिन सल्फामिथॉक्साजोल का जो कॉम्बिनेशन है वो दिया जाता है, इससे भी ठीक हो जाता है। डॉक्सीसाइक्लिन कई बार यूज़ किया जाता है और कई बार क्विनोलोन्स वगैरह यूज़ किया जाता है जैसे सिप्रोफ्लॉक्सासिन वगैरह। तो ये सारा चीज़ से UTI को आसानी से ठीक किया जा सकता है। I hope ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा और Urinary Tract Infection के बारे में कंप्लीट डिटेल्स आपको पता चल गया होगा। Thank you so much.